हेलो बच्चों, तो graph in motion हम पढ़ रहे हैं ना। चलो PYQ हम जो कर रहे थे, हमने पिछली क्लास में छोड़ा था जहाँ से, वहीं से स्टार्ट करते हैं। तो बेटा चलो आज के क्लास का first question, the displacement time graph of two moving particles make angle of 30 degree and 45 degree with the x axis, the ratio of their velocities is. ये आपका एंट्रेंस एग्जाम का ही क्वेश्चन है बेटा। क्या दिया हुआ है? डिस्प्लेसमेंट एंड टाइम graph दिया हुआ है, राइट। ये आपका डिस्प्लेसमेंट हो गया वाई एक्सिस पर, आपका ये टाइम graph टाइम हो गया आपका एक्स एक्सिस पर, राइट। तो ये आपका दो कर्व दिए हुए हैं ना, इसका जो एंगल है एक्स एक्सिस के साथ में वो है आपका 45 डिग्री और 30 डिग्री। वेलोसिटी पूछिए बेटा, तो ये एंगल और वेलोसिटी में v एंड थीटा में, v एंड थीटा इनमें रिलेशनशिप क्या है? हमने कोई रिलेशनशिप पढ़ी है? ध्यान है कुछ? ओके ठीक है। X एंड थीटा में कोई रिलेशनशिप है? ठीक है, देखो क्या रिलेशनशिप है बेटा, हमें पता है कि v is equal to d x by d t है ना, टाइम graph में जो, और d x by d t क्या है, उस graph का स्लोप है ना। स्लोप को किससे लिखते हैं हम? टेन थीटा से, राइट। यानी कि v क्या है, v आपका टेन थीटा है बेटा, राइट। तो क्या होगा, जो फर्स्ट वाला जो है इसने कहा कि 30 डिग्री एंड 45 डिग्री है ना, दोनों में एंगल कितना है, तो 30 डिग्री को वाले को हम फर्स्ट लेंगे, यानी ये हमारा फर्स्ट कर्व है और ये हमारा सेकंड graph है, राइट। तो क्या होगा बताओ, v1 आपका हो गया v1 is equal to tan thirty degree and v2 which is equal to tan thirty कितना होता है, वन बाई रूट थ्री है ना। एंड v2 कितना है, v2 आपका है बेटा tan of 45 degree, so v2 is equal to tan 45 degree, that is 1। So v1 and v2 का रेशियो पूछा उसने, so it is 1 by root three upon one, that is 1 by root three. Clear है ना। जो डिस्प्लेसमेंट टाइम graph का जो स्लोप है वो हमें क्या देता है, v देता है, राइट। मतलब जो displacement time graph x t graph हो गया जो हमारा, इसका जो स्लोप है, हमें स्लोप है वो किसके इक्वल होता है बेटा, वो होता है आपका d x by d t and that is equal to v, velocity है ना, राइट। अगर वी टी टाइम graph हो, चलो इसको भी देख लेते हैं ना, हाँ हमें पता होना चाहिए। अगर मान लो V T time V T, V T graph हमारे पास में वेलोसिटी टाइम graph हो, तो इसका स्लोप हमें क्या देगा, इसका स्लोप बताओ, ये होगा D V change in V, यहाँ पे एक्स था, ये वाला एक्स है ना, हाँ, change in x by change in time, change in time, change in v by change in time, और ये आपका होगा किसके इक्वल होगा, ए के एक्सेलरेशन। यानी जो एक्स टी कर्व का स्लोप आपको क्या देगा, वी देगा, और वी टी कर्व का स्लोप आपको क्या देगा, ए देगा बेटा। ये क्लियर रखना है ना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें। आंसर क्या है इसमें आपका, V one by V two, one by root three, D answer. Second question है आपका इसमें आज के क्लास का, which of the following graphs can not possibly represents one dimensional motion of a particle. ये भी आपके एग्जाम में पूछा हुआ बेटा। ये कह रहा है कि कौन सा graph वन डायमेंशनल motion को, यानी वन डी motion को शो नहीं करता है। इट सिंपली मीन्स, कैसे बताएंगे हम कि अगर वन डी motion में वैसा graph नहीं बनता है तो हम कहेंगे कि हाँ ये वन डी motion को शो नहीं करता है। तो पहला distance, total distance covered time, यानी कि आपका पहला जो graph दे दिया वो क्या दिया, डिस्टेंस वर्सेस टाइम। अब बेटा एक चीज़ बताओ मुझे, क्या डिस्टेंस कवर्ड जो भी होगी वो कम होती है कि ज़्यादा होती है टाइम के साथ में? मतलब मूवमेंट अगर चलती रही, मूवमेंट होती रही तो डिस्टेंस कवर्ड आपकी कभी भी कम नहीं होती है ना टाइम के साथ में, हमेशा क्या करती है, बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है ना। कम क्या होता है, कम आपका डिस्प्लेसमेंट हो सकता है ना, पोजीशन आपकी रिवर्स हो गई। अगर motion की डायरेक्शन क्या थी अर्लियर, सपोज ये डायरेक्शन थी, अब रिवर्स हो गई तो आपकी पोजीशन कम हो जाती है ना, पोजीशन वापस ओरिजिन की तरफ आ गए तो आपकी पोजीशन कम होती जाती है, राइट। तो उस केस में क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट आपका कम होता जाएगा। और वापस अगर ओरिजिन पे आ गए हम घूम फिर कर तो क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाएगा, है ना। हाँ, तो लेकिन डिस्टेंस आपके, डिस्टेंस क्या होती है, डिस्टेंस तो पाथ लेंथ होती है, तो वो तो कभी कम होती नहीं है, वो तो जितना पाथ पे जाएंगे उसको मेजर कर लेंगे। अगर ये पाथ ऐसे गया और वापस ऐसे आ गया तो हमारे डिस्प्लेसमेंट तो जीरो हो गया, यहाँ से शुरू हुई motion, लेकिन इसके पाथ लेंथ जो भी होगी वो डिस्टेंस हो गया ना, डिस्प्लेसमेंट जीरो, राइट। हाँ, लेकिन डिस्टेंस जीरो नहीं होगी, distance is not equal to zero, ठीक है बेटा। तो ये देखो आप, डिस्टेंस कभी कम नहीं होते टाइम के साथ में, डिस्टेंस तो हमेशा जब तक मूवमेंट रहती है तब तक बढ़ती है। तो ये देखो यहाँ पर डिस्टेंस ये थी, ये यहाँ पर डिस्टेंस टाइम के साथ में, टाइम तो बढ़ गया, यहाँ पे टी वन टाइम था, हम graph को रीड करना सीख रहे हैं, ये टाइम टी टू था, ऑब्वियसली टी टू इस साइड में इस, इस डायरेक्शन में इंक्रीज हो रहा है तो टी टू पर डिस्टेंस कम है, है ना, ये कम हो गया ना डिस्टेंस, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस है टी टू पर, और टी वन पे कह रहा है कि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है कवर्ड। तो बेटा ये graph तो आपका पॉसिबल नहीं लग रहा, राइट। पोजीशन टाइम के साथ में पोजीशन आपकी देखो, इसका इस graph में क्या हो रहा है, इसमें आपकी पोजीशन इंक्रीज हो रही है, बिल्कुल सही है। पोजीशन डिक्रीज भी हो सकती है टाइम के साथ में, बिल्कुल सही है। लेकिन पोजीशन डिक्रीज होने का मतलब यहाँ पे क्या हो गया कि टाइम में उल्टे चल पड़े हम, तो टाइम तो इधर इंक्रीज होगा, है ना, तो इस इस साइड में डिक्रीज हो सकती थी, ऐसे ऐसे डिक्रीज हो सकती थी या ऐसे डिक्रीज हो सकती थी ना, कुछ इस तरह से डिक्रीज पॉसिबल थी। लेकिन ये ऐसे डिक्रीज हो रही है, ये पॉसिबल है क्या? इसका मतलब क्या हो गया कि आपका एक ही टाइम, सपोज कोई टाइम टी वन है ये, है ना, टी वन है, इस पर क्या हो गया आपका दो पोजीशन हो गई, एक तो पोजीशन ये हो गई, एक ये पोजीशन हो गई। अगर स्ट्रेट लाइन में बॉडी चल रही है ना, वन डायमेंशन में चल रही है बॉडी, तो मुझे बताओ कि एक ही टाइम पर दो पोजीशन पॉसिबल है क्या कि पार्टिकल दो या बॉडी दो जगह पर हो गई? पॉसिबल नहीं है बेटा, है ना। तो ये भी यानी कि, और टाइम रिवर्स में नहीं आ सकता, यानी कि ये भी आपका क्या हो गया क्वेश्चन, ये भी graph आपका पॉसिबल नहीं है। अब नेक्स्ट पर चलो, ये आपका हो गया वेलोसिटी टाइम graph दिया हुआ है। तो क्या अगर मान लेते हैं हम यहाँ से motion शुरू हुई है तो ये motion बिल्कुल वेलोसिटी कम होती जाती है, कम हो सकती है टाइम के साथ में। लेकिन ये क्या हुआ, ये तो आगे तो ये तो आपका टाइम भी कम हो रहा है, यानी कि या फिर ये कह सकते हैं कि हम एक ही टाइम पर अगर मान लो ये कोई टाइम टी मान लेते हैं तो टी पर ये एक तो वेलोसिटी ये आ गई बेटा और एक वेलोसिटी आपकी ये आ गई, तो एक टाइम पर ही स्ट्रेट लाइन motion है, बॉडी की दो वेलोसिटी पॉसिबल नहीं है, है ना। तो ये graph भी आपका क्या हो गया, कैंसिल हो गया, राइट। अब ये स्पीड आपकी देखते हैं, स्पीड वर्सेस टाइम। अब देखो बताओ मुझे स्पीड क्या हो रही है, स्पीड आपकी कम हो रही है, नेगेटिव हो रही है, स्पीड फिर इंक्रीज हो रही है, फिर कम हो रही है बेटा। अब एक चीज़ मुझे बताओ, क्या स्पीड नेगेटिव हो सकती है? हैं, स्पीड की तो कोई डायरेक्शन होती नहीं है, वेलोसिटी नेगेटिव हो सकती है आपकी, स्पीड आपकी नेगेटिव नहीं हो सकती। कैसे करें हम ये, क्योंकि ये जीरो जीरो है, है ना, ये पॉइंट ऊपर पॉजिटिव है, नीचे नेगेटिव है, ये साइड पॉजिटिव है, ये साइड आपकी नेगेटिव है, है ना। graph में ऐसे ही करते ना, तो इसका मतलब क्या हो गया आपका, ये भी फिजिबल नहीं है। क्लियर है? तो ये graph भी फिजिबल नहीं है आपका, यानी कि कौन से कोई भी graph इसको पॉसिबली रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है। आंसर इज या डी, ऑल ऑफ दीज, सारे इनकरेक्ट है। ओके, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं हम बेटा। सिंपल सिंपल क्वेश्चन जो देखो कितने सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं आपके आते हैं एग्जाम्स में, है ना। अगर आप कॉन्सेप्चुअली थोड़ा सा सोचते हैं तो क्वेश्चन बड़े सिंपल है। अगर आपने क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअली नहीं पढ़ रखा और आपने कुछ graphs वगैरह सब लर्न कर रखे हैं, मेमोराइज कर रखे हैं, तो तो फिर मुश्किल पड़ने वाली है आपके लिए बेटा। इसलिए थोड़ा समझो, चीज़ों को एनालाइज करना सीखो हल्का हल्का। और देखो आपके जो मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम है उसमें भी कुछ अच्छे क्वेश्चन आने लग गए आजकल ना, थोड़ा सा लेवल उन्होंने भी इंक्रीज कर दिया physics में, राइट। तो अगर कॉन्सेप्चुअली समझेंगे, लेकिन क्या है कॉन्सेप्ट बेस्ड है। अच्छे क्वेश्चन का मतलब यहाँ पे वो नहीं कि पहले जैसे मगअप करने वाले क्वेश्चन नहीं है, यहाँ पे आपका कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आने लगे। अच्छे क्वेश्चन का मतलब इतना सही है बस, अगर आप कॉन्सेप्ट लर्न कर लेते हैं तो ईजिली कर पाएंगे आप।
तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, figure 1 and 2 show the displacement time graph. Displacement time graph है of two particle moving along the X axis. We can say that ये आपका फर्स्ट graph हो गया एक्स और टी में, ये आपका सेकंड graph हो गया। किस तरह का है, कर्व्ड है, यानी पाथ कैसा है, पैराबोलिक है, है ना। कैसा है ये, पैराबोलिक हो गया ना, कर्व्ड, कर्व्ड पाथ हो गया बेटा, कर्व्ड हो गया है ना, इसमें कर्व्ड है, पैराबोलिक मान सकते हैं ना, पैराबोलिक होता है जनरली, पैराबोलिक मान सकते हैं इसको पाथ को, है ना। और आपका ये भी कर्व्ड है, ये भी पैराबोलिक है, लेकिन इसकी डायरेक्शन थोड़ी सी चेंज है। अब इसमें देखो क्या हो रहा है, इसमें हम देख रहे हैं कि हमारा, हमने देखा था कि ये देखने से कैसा लग रहा है आपका एक्सेलरेशन क्या है, कांस्टेंट वाला graph लग रहा है हमें देखने से, है ना। क्या हो रहा है देखो कि इनिशियली एक्स आपका स्लोली टाइम के साथ में स्लोली बढ़ रहा है, यहाँ पे टाइम इतना बढ़ गया लेकिन एक्स इतना ही बढ़ा है अभी तक, राइट। उसके बाद में फिर अचानक तेज़ी से बढ़ रहा है, क्या हो रहा है फिर उसके बाद में तेज़ी से ऊपर जा रहा है, है ना। यानी कि आपका क्या हो गया, एक्सेलरेशन इनिशियल वेलोसिटी हम कह सकते हैं इसकी जीरो है, तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट एक्सेलरेशन टाइप का केस हो गया। तो बॉडी, बॉडी क्या हो रही है, एक्सेलरेट हो रही है, है ना। यहाँ पे क्या करें, both the particles are having uniformly acceleration वगैरह होगा या यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मूव motion होगी। Both the particles are having uniformly retarded motion, नहीं बिल्कुल नहीं है। एक्सेलरेटेड एक्सेलरेशन, इसमें तो एक्सेलरेशन ठीक है बिल्कुल है, रिटार्डेशन तो है ही नहीं, तो ये कैंसिल वैसे ही हो गया आपका। इसमें देखो, इसमें यहाँ से तेज़ी से, यहाँ से ये तेज़ी से बढ़ रही है, उसके बाद में धीरे बढ़ रही है, है ना। तो यानी कि क्या हो गया भाई, इनिशियल वेलोसिटी कुछ थी, उसके बाद में इनिशियल वेलोसिटी कम होती जा रही है और बॉडी स्लोली मूवमेंट कर रही है, राइट। इसका मतलब ये कैसा हो गया, एक्सेलरेशन क्या कर रहा है, वेलोसिटी को अपोज कर रहा है इस केस में, तो अपोज कर रहा है ना, हाँ। तो इसमें क्या हो गया आपका, ये रिटार्डेड motion होगी, ये रिटार्डेड motion होगी, और ये आपकी कैसी है, एक्सेलरेशन motion हो गई, एक्सेलरेटेड motion हो गई। यानी यहाँ पर तो एक क्या हो रहा है, इंक्रीज, एक इंक्रीज है या फिर कांस्टेंट है, है ना, या तो इंक्रीज हो रहा है या कांस्टेंट है, और ये आपका ए डिक्रीज हो रहा है, है ना, या फिर ए माइनस का, ए डिक्रीज नहीं हो रहा, माइनस का है ये, यहाँ पे प्लस का है, ये कह सकते हैं हम सीधा सीधा। अगर डिक्रीज भी होता तो भी एक्स क्या होता, बढ़ते जाता बेटा, राइट। ए की वैल्यू कुछ भी होती पर जीरो से ऊपर होती तो एक्स आपका बढ़ता जाता। तो यानी कि ये तो एक्सेलरेटेड motion है, एक्सेलरेशन में है इसमें ना, और ये आपका रिटार्डेशन हो रहा है। तो particle one is having uniformly accelerated motion, बिल्कुल यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड motion हो सकती है। Particle while particle second is having uniformly retarded motion, बिल्कुल बेटा ये केस हो सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलो। A body start from rest and moves with uniform acceleration, which of the following graphs represent its motion. क्या कह रहा है? स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट। देखो रेस्ट से स्टार्ट हो रही है बॉडी, किससे? रेस्ट से, यानी इनिशियल वेलोसिटी उसकी जीरो होगी, है ना। इनिशियल वेलोसिटी देखो वी और टी graph दिया हुआ है, V T V T V T, right. तो इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो होगी उसकी, एंड ए कांस्टेंट बता रहा है, ए क्या है? यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ए कांस्टेंट है। देखो कैसे अप्रोच करते हैं क्वेश्चन को, वो वो हम सीख रहे हैं। तो यानी कि इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो गई तो क्या कहेंगे कि वी और टी में अगर ए कांस्टेंट है तो वैसे भी हमें पता है लाइन कौन सा graph होता है, लाइन graph होता है ऐसे, है ना, या तो इंक्रीज होता हुआ या फिर आपका डिक्रीज होता हुआ। कर्व कैसे बनेगा? वी टी का ये बनेगा, है ना, या तो इंक्रीज हो रही है या फिर आपका ये बनेगा, डिक्रीज हो रही है, ये टाइम टी और ये वी, राइट. इस तरह का कर्व बनेगा कुछ बेटा। हाँ, तो आप देखो यू जीरो है आपका, तो यू जीरो इसमें देखो यू जीरो नहीं दिया रहा तो ये तो वैसे कैंसिल हो गया, ये भी वी कांस्टेंट दे दिया इसने, ये भी जीरो, ये भी कैंसिल हो गया, तो ये वाला बचा। अब हमें पता है कि ए कांस्टेंट हो तो हमारा ये वाला कंडीशन कब आती है, ये तो एक्स और टी के graph में आती है, वी और टी के graph में कौन सा बनता है, लाइन बनती है बेटा, ये देखो तो इंक्रीज हो रही है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन एक्सेलरेशन है तो इंक्रीज होगा, ये वाला graph होगा, इस तरह का graph होगा, राइट। तो इसमें कौन सा मैच कर रहा है, ये वाला graph मैच कर रहा है, और यू जीरो भी है इसकी इनिशियल वेलोसिटी, तो बी आंसर हो गया बेटा। ठीक है, क्लियर है ना, मुश्किल नहीं है। देखो अगर हम सिंपल, हमने बेसिक पढ़े थे लास्ट क्लास में, अगर उनको अगर बेटा आपने वो क्लास नहीं देखी है तो आप एक काम कर सकते हो, वो वाला video पहले देखकर फिर इस क्लास पे आ सकते हो, तो आपको ईजी हो जाएगा इसमें समझना, ठीक है। Okay, next question, a body moves with uniform acceleration, A क्या दे दिया इसने आपका, ए कांस्टेंट दे दिया। Then which of the following graph is correct. A constant है तो कौन सा graph करेक्ट है बेटा? आपका पहला graph दे दिया वी और टी में, सेकंड आपका दे दिया वी और टी में, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है तो इसमें तो ए क्या हो रहा है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन की बात कर रहा है, यानी ए कांस्टेंट है, इसमें क्या हो रहा है, ए ए इंक्रीज हो रहा है आपका, यहाँ पर ए क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। इसमें वी कॉन्स्ट वी कांस्टेंट दे दिया, अगर ए कांस्टेंट है आपका तो यानी कि एक्सेलरेशन तो है वहाँ पर, तो वी तो इंक्रीज होगा, ए को वी कांस्टेंट तो हो नहीं सकता। और नहीं नहीं बेटा ये वी दिया हुआ है इसने ना, हाँ ये वी दिया हुआ है, हमने ए ऑप्शन है तो वी वी दिया हुआ है, वी और टी का graph है, तो ये पॉसिबल हो सकता है, देखते हैं इस पर भी। और डी में क्या दिया, एस और टी, अगर ए कांस्टेंट है तो हमें पता है एस और टी में तो graph कैसा आता है, इस तरह graph आता है ना, इस तरह का आता है।
तो ये तो पॉसिबल, ये भी पॉसिबल नहीं है आपका, v कांस्टेंट नहीं हो सकता, a आपका डिक्रीज डिक्रीज कर रहा है a ना एक्सेलरेशन, हाँ तो ये भी पॉसिबल नहीं है, तो ये पॉसिबल बनती है बिल्कुल। हाँ, और ये a कांस्टेंट है तो हमें पता है कैसा वेलोसिटी कैसी होती है, ए वी और टी graph कैसा होता है, वी और टी graph आपका लाइन होता है ना ए कांस्टेंट के लिए। अभी देखा ये वाला लाइन हो सकता है, ये यहाँ से भी हो सकती है, या फिर अगर u इनिशियल वेलोसिटी जीरो नहीं है तो ये ऐसा भी हो सकता है, वी और टी graph, राइट। ये v, ये आपका t, अगर इनिशियल वेलोसिटी u जीरो है तो ये वाला कर्व हो जाएगा, इनिशियल वेलोसिटी जीरो नहीं है यानी कोई वैल्यू है इनिशियल वेलोसिटी की you नॉट है तो फिर ये वाला कर्व हो जाएगा बेटा, है ना। ये क्या हो गया, v is equal to u naught plus A T, और ये क्या है v is equal to A T, क्योंकि u जीरो है, है ना, इसलिए यहाँ से जीरो जीरो से पास हो रहा है कर्व। क्लियर है? चलो next, consider the given velocity time graph, it represents the motion of. ये आपका वेलोसिटी टाइम graph दिया हुआ बेटा, ये जीरो है आपका पॉजिटिव, ये नेगेटिव वेलोसिटी, ये टाइम इधर इंक्रीज हो रहा है। और v क्या हो रही है, यहाँ पे इनिशियल कुछ वेलोसिटी थी, यहाँ पर v नॉट उसकी कुछ वैल्यू थी, वो क्या हुई at time t equal to six second पे जीरो हो गई, है ना। यहाँ पर क्या हो गई, जीरो हो गई, और उसके बाद में फिर नेगेटिव डायरेक्शन में क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है वेलोसिटी, है ना। यहाँ पे कुछ वेलोसिटी देखो नेगेटिव डायरेक्शन में इंक्रीज हो रही है। इसका मतलब क्या हो गया, कैसे होती है कि वेलोसिटी जीरो होना, जीरो होने का मतलब क्या हो गया, motion आपके रिवर्स हो गई, है ना। रिवर्स होने का मतलब क्या है, आपके v और a, v velocity and acceleration a कैसे डायरेक्शन में है, अगर एक पॉजिटिव है तो दूसरा नेगेटिव है, राइट। ऐसे ही ना, क्योंकि v कम हो रहा है, जीरो तभी होगा v तो, अगर नहीं तो v जीरो हो नहीं सकता। तो बेटा ये क्या होगा आपका, ये पॉजिटिव है ना, ये यहाँ से पॉजिटिव चल रहा है तो आपका पॉजिटिव है, और फिर a नेगेटिव डायरेक्शन में काम कर रहा है, और फिर v जीरो हो गया, और उसके बाद में फिर क्या हो गया, रिवर्स हो गई motion. तो कैसे है, projectile projected vertically upward from a point, vertically upward कह रहा है बेटा, बिल्कुल हो सकता है ये केस, वर्टिकली अपवर्ड किया हमने प्रोजेक्ट और फिर वो जाएगी हाईएस्ट पॉइंट पे जीरो हो गया पॉइंट वेलोसिटी, और फिर उसके बाद में नीचे आएगी तो डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, बिल्कुल सही बात है। An electron in the hydrogen atom नहीं। A bullet fired horizontally from the top of tower नहीं, बिल्कुल टॉप ऑफ टावर है बेटा ये, top of tower. An object in the positive direction with decreasing speed नहीं बेटा, यही आपका केस बन रहा है ना। देखो क्या हो रहा है आपका, जब हमने इसको थ्रो किया, थोड़ा सा और डिस्कस कर लेते हैं, ये हमने पार्टिकल को, बॉडी को थ्रो किया कुछ वेलोसिटी v से या u से कह लो, उसके बाद में क्या हुआ आपका g a माइनस नीचे की तरफ लग रहा है, v पॉजिटिव है, हमने अपवर्ड डायरेक्शन का क्या लिया है, अपवर्ड डायरेक्शन आपकी पॉजिटिव और डाउनवर्ड डायरेक्शन आपकी नेगेटिव, राइट। तो ये क्या करेगा, ऊपर जाएगा पार्टिकल और ऊपर गया, ये फाइनल यहाँ पर क्या हो गया, वी आपकी जीरो हो गई। उसके बाद में इसकी motion क्या होगी, रिवर्स हो जाएगी, रिवर्स नीचे आना शुरू कर देगा, नीचे आएगा बेटा जीरो, राइट। जीरो क्या हुआ, एक्स जीरो हुआ ना, लेकिन यहाँ पे वेलोसिटी क्या होगी वापस इस डायरेक्शन में, स्पीड हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था ना, यू हो गई, तो इंक्रीज होगी, डायरेक्शन चेंज होगी बेटा, राइट। तो फिर ये वाला केस है, ये वाला केस है इसमें projectile projected vertically upward from a point. Okay, next question देखो, all the graphs below are intended to represent the same motion, one of them does does it incorrectly, pick it up. तो बेटा एक एक motion को रिप्रेजेंट कर रही है, देखो किस किस में दिया है, वी वेलोसिटी और पोजीशन में दिया है graph. यहाँ पे डिस्टेंस यानी कि वी एक्स graph है, ये तो वी एक्स graph है, राइट। यहाँ पे एक्स और ये वी है। यहाँ पे डिस्टेंस टाइम दिया है एस और टी, एस टी graph है। पोजीशन टाइम graph यानी एक्स टी graph दिया है ये, और आपका ये वी टी दिया है, राइट। तो देखो वी एक्स graph दिया आपका। सबसे पहले हमने हमने कौन सा पढ़ रखा है, सबसे पहले हमें पता है कि एक्स टी graph और वी टी graph हमने पढ़ रखे हैं बेटा, बिल्कुल। हाँ, V T graph, X T graph ये कैसा दिख रहा है आपका, एक्स टी graph ये आपका पहले एक्स इंक्रीज हो रहा है, फिर आपका एक्स डिक्रीज हो रहा है, तो ये तो कौन सा हो गया आपका, वही वाला केस हो गया जिसमें आपका वी आपका क्या होना चाहिए, एक्स इंक्रीज हो रहा है फिर डिक्रीज हो रहा है, यानी motion यहाँ से क्या हो गई कम और फिर जीरो हो रहा है एक्स वापस, है ना, जीरो से स्टार्ट हुआ। वो हमने वर्टिकल डायरेक्शन में motion करते हैं, मतलब फ्री फॉल motion में क्या केस होता है आपका, जीरो से शुरू होता है बेटा और फिर ऊपर जाता है और फिर वापस आता है, है ना, जीरो हो गई बिल्कुल टाइम के साथ में। तो ये इस तरह की कंडीशन है, बिल्कुल सही कह रहा है। ए आपका कांस्टेंट हो गया, कांस्टेंट हो गया ना, ए क्या है माइनस जी होता है इसमें, तो ये कांस्टेंट वाली वो केस हो गया। यहाँ पे वेलोसिटी यू है, देखो वी यहाँ पे कुछ इनिशियल वेलोसिटी है पॉजिटिव, उसके बाद में जीरो हो गई और फिर डिक्रीज हो रही है, बिल्कुल बेटा ये वाला केस ही है। तो ये पोजीशन टाइम graph सही है आपका। फ्री फॉल के केस में पढ़ा था ना कि हाँ वर्टिकली अपवर्ड थ्रो करो बॉडी को और उसके बाद में फिर वो हाईएस्ट पॉइंट पे जाके वापस आएगी, तो ये बिल्कुल ठीक है, ये वाला पोजीशन टाइम graph सही है आपका। वी टी graph भी हमें पता है ये बनता है, तो ये भी सही है बेटा, ठीक है। आपका बी क्या है, एस और टी में graph है, तो एस और टी में graph है तो एस बढ़नी चाहिए, एस कम नहीं हो सकती टाइम के साथ, तो ये तो बिल्कुल बढ़ रही है। लेकिन क्या होता है, एस आपका इतनी स्लोली स्लोली बढ़ रही है और फिर आपकी क्या हो रही है, एस तेज़ी से बढ़ रही है और फिर स्लो हो रही है। ऐसा होता है क्या डिस्टेंस? नहीं, ये इनिशियली वेलोसिटी v है और g नीचे की तरफ काम कर रहा है, तो इनिशियली तो पहले सेकंड में क्या करेगी, बॉडी यहाँ पर आ जाएगी, इतनी डिस्टेंस कवर करेगी, है ना। फर्स्ट इनिशियली तेज़ी से डिस्टेंस कवर करेगी, फिर क्या करेगी, थोड़ा कम करेगी, फिर क्या करेगी, और कम करेगी नेक्स्ट टाइम इंटरवल में, फिर क्या करेगी, और कम करेगी नेक्स्ट टाइम इंटरवल में, और फिर क्या करेगी, नेक्स्ट में और कम करेगी, यहाँ पर आएगी, फिर यहाँ पर आएगी। तो यानी कि आपकी जो ये क्या है, डिस्टेंस है ना, ऊपर की तरफ कवर कर रही है डिस्टेंस एस, तो ये है यानी कि इनिशियली ज़्यादा तेज़ी से करेगी, उसके बाद में स्लोली स्लोली करेगी। और यहाँ पे क्या कर रहा है, उल्टा कर रहा है ये, तो ये कर कि इनिशियली धीरे धीरे बढ़ेगी, है ना। एस यहाँ पे देखो थोड़ा सा बढ़ा, टाइम इतना बढ़ गया, फिर थोड़ा सा और बढ़ा, टाइम और ज़्यादा बढ़ गया, लेकिन एस थोड़ा सा ही बढ़ा, ऐसे हो रहा है ना। हाँ, और फिर ये कह रहा है, तो ये तो उल्टा बोल रहा है बेटा। graph तो कुछ इस तरह से बनेगा एस का, कैसे बनेगा बताओ? graph आपका कुछ इस तरह से बनेगा, एस ऐसे बढ़ेगी, फिर कम होगी, है ना आपकी, और फिर फिर तेज़ी से और बढ़ेगी, इस तरह से graph बन जाएगा, राइट, ऐसे ही बनेगा ना। हम्म, तो बेटा क्या होगा, ये आपका ये कंफर्म नहीं कर रहा है, ये डाउटफुल है, यानी कि ये गलत है आपका। और आपका ये कौन सा है, ये कंफर्म कर रहा है। वेलोसिटी देखो वी एक्स, एक्स के साथ में वेलोसिटी आपकी इनिशियली ये वेलोसिटी थी जब एक्स जीरो था, यहाँ पे क्या है, एक्स जीरो है, वेलोसिटी क्या है आपकी, सपोज कोई भी यू नोट है, है ना, उसके बाद में कम हो रही है एक्स के साथ में, बिल्कुल एक्स के साथ एक्स ऊपर की तरफ बढ़ रहा है ना, एक्स के साथ में क्या हो रही है, कम हो रही है वेलोसिटी, और उसके बाद में फिर वापस नीचे आ रहा है, यानी एक्स के एक्स कम हो रहा है, अब नीचे आ रहा है, बिल्कुल ठीक बात है। हमने यहाँ से एक्स इक्वल टू जीरो रखा है, ऊपर की तरफ एक्स बढ़ेगा, है ना। यहाँ पे मान लो एक्स इक्वल टू एच है, ये एक्स इक्वल टू एच हो गया यहाँ पर इस पोजीशन पे, तो फिर वापस कम हो रहा है, है ना। एक्स के साथ में वेलोसिटी क्या हो रही है, नीचे की तरफ बढ़ रही है, नेगेटिव में बढ़ रही है बेटा, बिल्कुल ये नेगेटिव है, यानी ये graph भी सही है। तो आंसर क्या है आपका, बी आंसर है, राइट। बेटा इसमें टाइम लग रहा है, हमें समझ रहे हैं ना, कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं, इसके लिए टाइम दे रहे हैं, और कोई ऐसा नहीं कि आपको एग्जाम में अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है तो झट से आप उसको टिक कर दोगे, ठीक है। चलो next, concept of physics, sorry, the distance travelled by a body moving along a line in time t is proportional to t cube. क्या कह रहा है, डिस्टेंस ट्रेवल्ड, है ना, डिस्टेंस ट्रेवल्ड एस आपकी किसके प्रोपोर्शन में है, S is proportional to T cube, ये गिवन है बेटा। The acceleration time graph for the motion of the body will be, तो कैसे निकलेगा एक्सेलरेशन टाइम graph, आपका स्पीड क्या निकलेगी, स्पीड आपकी हो जाएगी D S by D T. तो D S by D T क्या हो गई, अगर मान लो इसको हम कह लेते हैं कि कांस्टेंट कोई के, के कांस्टेंट है प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाने के लिए, तो थ्री टी, टी क्यूब, ये एस है, तो आपका S D S by D T क्या हो गया आपका, ये वी आ गया, v equal to D S by D T, तो ये आपका हो गया थ्री के टी स्क्वायर। दोबारा डिफ्रेंशिएट करो बेटा, ए मिल जाएगा आपको, A D V by D T के इक्वल होता है, यानी इसी को दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे, और या फिर इसको कह लो D two S by D T square के इक्वल होता है, तो इसको दोबारा करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, टी स्क्वायर का क्या आएगा, two T into three K six K T, यानी ए आपका किसका फंक्शन है, A is function of T है ना, हाँ फंक्शन ऑफ टी। और क्या है मतलब, इसका मतलब क्या है इसमें, A is proportional to T, यानी कैसा हो गया, लीनियर रिलेशनशिप हो गया बेटा, यानी graph कैसा होगा, लीनियर होगा आपका, है ना, यही मतलब है। तो ये तो ए और टी में, ये तो लीनियर नहीं है, कर्व्ड है, तो ये तो कैंसिल हो गया। लीनियर होगा आपका A T equal to zero पर क्या होगा बताओ, अगर टी इक्वल टू जीरो रखेंगे तो ए जीरो हो जाएगा, बिल्कुल सही बात है, यानी कि इनिशियल आपका क्या होगा, जीरो होगा, तो ये जीरो आ रहा है, यहाँ पे टी इक्वल टू जीरो रखा तो ए भी जीरो बन गया आपका ना, जीरो जीरो से पॉइंट पॉइंट से पास हो रहा है बेटा, ठीक है। तो ये करो आपका पॉसिबल है, बिल्कुल ये वाला पॉसिबल है। ये देखो यहाँ पे जीरो नहीं है इनिशियल और डिक्रीज हो रहा है टाइम के साथ में, ऐसा तो नहीं टाइम के साथ तो क्या होगा, ए इंक्रीज होगा क्योंकि लीनियरली वेरी कर रहा है पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो ये तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है, ये डिक्रीज हो रहा है, समझ में आ रहा है ना। आपका डी ए कांस्टेंट कर दिया, नहीं टाइम के साथ तो इंक्रीज होगा है ना, क्योंकि लीनियर रिलेशनशिप है ए और टी में, तो बेटा बी आंसर है आपका, ठीक है। Okay next, which graph correspond to an object moving with a constant negative acceleration and a positive velocity. Okay, क्या कह रहा है आपका, कांस्टेंट नेगेटिव एक्सेलरेशन है ना, ए आपका माइनस क्या है आपका, मान लो नेगेटिव है, ए नोट है, है ना, ठीक है। And which graph correspond object moving with a constant velocity and positive constant negative acceleration and positive velocity, और वी आपका क्या है, आपका यू है, पॉजिटिव है। तो अब देखो कैसा हो गया कि motion को क्या कर रहा है, रिटार्ड कर रहा है ना, रिटार्डेशन। तो इनिशियल तो आपकी होगी, आप कौन सा graph, graph पूछा उसने, आपने वी टी graph दिया है, ये आपका वी टी, ये भी वी टी graph है, वो वी और डिस्टेंस में graph है, वो भी वी और एस में graph है, वेलोसिटी एंड एस डिस्टेंस में। तो बेटा देखो वी, वी और टी अगर ए कांस्टेंट हो तो हमें पता है कि वी टी graph कैसा होता है, वी टी graph कैसा होगा अगर ए कांस्टेंट है तो कैसा होगा बताओ, बताओ फटाफट ध्यान करो। आपका लाइन होगा ऐसे इंक्लाइंड लाइन, तो ये तो कर्व है, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। वी टी graph ये भी कर्व है, है ना, ओके सिमिलर से graph हो गया, ये, ये भी पॉसिबल नहीं है बेटा। वेलोसिटी डिस्टेंस, आपका वेलोसिटी ये डिस्टेंस, हाँ वी एक्स, अगर ए कांस्टेंट है तो हमें पता है ना ए कांस्टेंट वाली हमें, हमें जो ए कांस्टेंट वाली इक्वेशन अगर हम लिखते हैं तो वी और एक्स में कौन से रिलेशन आते हैं बेटा, third equation v square is equal to u square plus two a x, हम सीधा डिड्यूस कर सकते हैं यहाँ से ना, यानी कि अगर मान लो आपका v और जो ए एक्स है कैसे रिलेशनशिप है बेटा, वी स्क्वायर कैसे वेरी कर रहा है, एक्स के साथ में वेरी कर रहा है, एक्स की पावर वन, यानी कैसा होगा, पैराबोलिक पाथ होगा ना, पैराबोलिक कर्व होगा, है ना, एक स्क्वायर में है एक पावर वन में है तो पैराबोलिक होगा। अब देखो बेटा ये पैराबोलिक है, ये भी पैराबोलिक है और ये भी पैराबोलिक है, लेकिन क्या हो रहा है यहाँ पर, इनिशियल वेलोसिटी क्या दी इसने, क्या हुआ, क्या है, यू है, है ना, तो मतलब time t equal to zero पर आपकी वेलोसिटी कितनी होगी, time t equal to zero पर आपकी, अगर इक्वेशन हम इसको लिखेंगे तो v इक्वल टू आपका, अगर मान लो यहीं पर देख लेते ना, डिस्टेंस है x, तो x को अगर हम जीरो रख लेते हैं तो आपका वी स्क्वायर क्या आएगा, v square equal to u square plus zero, यानी कि v equal to you, है ना। तो ये देखो यहाँ पे u, v की वेलोसिटी यहाँ पे कुछ वैल्यू होगी x equal to zero पर, x equal to zero पर, तो ये बिल्कुल u वेल मान सकते हैं हम इसको, u है, पैराबोलिक पाथ है, बिल्कुल ये हो रहा है। आगे चल के क्या करेगा, ये माइनस में है, ये तो a माइनस में है तो ये क्या करेगा, वेलोसिटी को कम करेगा, यानी वेलोसिटी क्या हो जाएगी अल्टीमेटली जीरो हो जाएगी। तो ये देखो कहीं पर जाके जीरो भी हो रही है आपकी, यहाँ पर जाके जीरो हो रही है, ठीक है। और इस केस में क्या हो रहा है, तो ये पॉसिबल केस है, ये पॉसिबल हो सकता है। इस केस में क्या हो रहा है, आपका u कुछ वेलोसिटी दी, इसके वैल्यू दी नहीं है, इनफाइनाइट टाइप में लग रहा है, यहाँ पे टाइम के साथ में आपकी वेलोसिटी मतलब टाइम इनफाइनाइट हो जाएगा वी जीरो होने के लिए, तो बेटा ये तो पॉसिबल नहीं है, ये वाला केस पॉसिबल, तो सी आंसर हो गया, राइट। ओके नेक्स्ट चलते हैं। What will the, uh, what will be the A versus X graph for the following graph? Okay, AIIMS 2017 का क्वेश्चन है बेटा, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन लग रहा है। ओके देखते हैं, चलो इसको भी सोल्व करते हैं। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है। डिफिकल्ट कैसे कह रहा हूँ मैं, कि इसमें आपके ज़्यादा कॉन्सेप्ट हो जाते हैं। ये graph दिया हुआ है ना आपका, v और x में graph दिया हुआ है, तो देखो x इक्वल टू जीरो पर क्या हो रहा है, x इक्वल टू जीरो है ये, तो यहाँ पर v क्या है आपकी, v ये वाली है ना, इतना इतनी वैल्यू है आपकी किस पर, x इक्वल टू जीरो पर, और कहीं जाके v आपकी जीरो हो रही है, कहाँ पर, x equal to x naught पर, आपकी क्या होगी v, v जीरो हो गया, राइट।
इनिशियल वेलोसिटी है लेकिन आपकी क्या हो गया, आपकी v इनिशियल वेलोसिटी से जीरो हो गई कुछ डिस्टेंस कवर करने के बाद में। तो बेटा क्या कह सकते हैं, ए आपका v और a की डायरेक्शन कुछ आपस में क्या कर रही है, अपोज कर रही है, मतलब नेगेटिव है, एक पॉजिटिव है तो दूसरा नेगेटिव है, हम ये तो समझ में आ गया हमें। तो क्या v ए कांस्टेंट है इसमें, इस केस में अगर ए कांस्टेंट होता तो हम सीधा कह सकते हैं कि भाई हाँ ए कांस्टेंट है, लेकिन यहाँ पे ए कांस्टेंट का केस हो भी सकता है और के ए कांस्टेंट का केस नहीं भी हो सकता है ना। तो कैसे करें फिर इसको? ओके, हमें पता है कि हमें यहाँ पे किसमें v और x से आपको a और x में रिलेशनशिप निकालनी है बेटा। तो क्या कर सकते हैं हम इसमें, देखो इसका स्लोप का हमें पता है, है ना, इसका स्लोप क्या होता है आपका, देखो स्लोप होता है आपका, अगर इसका हम स्लोप देखें तो v और x का graph है तो स्लोप क्या आएगा, dv by D x, ये होता है ना स्लोप आपका भाई, y एक्सिस पर चेंज इन वेरिएशन है ना, y एक्सिस का अपॉन x एक्सिस का। तो y एक्सिस पे हमें v दिया हुआ है, x एक्सिस पे हमें x दिया हुआ है, तो ये स्लोप क्या आएगा इसका, dv by D x आएगा। और अगर हम इसको देख ले तो यहाँ पे x इक्वल टू जीरो पर क्या है, ये v नोट है, यानी कि तो फाइनल v फाइनल माइनस कैसे आता है, dv कैसे निकालते हैं हम, v final minus v initial upon x final minus x initial बेटा, ठीक है। तो ये आपका आ गया dv by d x is equal to v final क्या है आपका, यहाँ पे देखो यहाँ तक गया है तो v फाइनल जीरो है, इनिशियल क्या है आपका v नोट है, तो v naught upon x final क्या है आपका बेटा, ये x नोट है, और इनिशियल क्या है जीरो जीरो, यानी कि minus v naught upon x naught. ये आपका dv by D x आ गया, dv by d x is equal to minus v naught upon x naught, ठीक है। अब इसको क्या कर सकते हैं बताओ, dv by D x अभी भी ये हमें क्या चाहिए, रिलेशनशिप क्या इसमें चाहिए, a और x में चाहिए भाई, किसमें चाहिए, a and a and x में रिलेशनशिप चाहिए हमें, तो ये ये चीज़ रिक्वायरमेंट है कि ये क्या होगा, तभी तो हमारा graph बनेगा ना ए और एक्स में। तो बेटा dv by D x आपका क्या आ गया, minus v naught by x naught, तो यानी कि v निकाल लें हम उसको तो उसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे, हमें क्या चाहिए होता है, हमें ये चाहिए आपका a और x रिलेशनशिप। अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट कर दें, v अगर हमारे पास में आ जाए और हम उसको t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दें तो हमारे पास में a आ जाएगा, है ना। ओके, तो ये हमारा आ गया D V by d x is equal to minus v naught upon x naught. तो v निकालने के लिए क्या करेंगे हम, d v is equal to minus v naught upon x naught into d x. Integrate कर दो दोनों साइड में, इनिशियल लिमिट रखो v और x का तो करो हमारे पास में ना, इनिशियल क्या है v आपका जीरो है, नहीं v नॉट है, और फाइनल क्या है आपका v मान लेते हैं किसी टाइम t पर, है ना, यहाँ पे मान लेते हैं t टाइम पर। ओके, तो यहाँ पे x मान लीजिए, x की वैल्यू क्या है, ये x मान लेते हैं और ये v मान लेते हैं। तो यहाँ पे v naught to v limit और यहाँ पे जीरो टू एक्स। तो इसको इंटीग्रेट करो बेटा, क्या आएगा, तो ये आ जाएगा डी वी का v आ जाएगा, यानी कि v minus v naught is equal to ये माइनस वी नॉट और x अपॉन एक्स नॉट तो क्या है, कांस्टेंट है, minus v naught upon x naught, d x का x आ जाएगा, x माइनस जीरो यानी x माइनस जीरो। तो यानी कि v इसको, v क्या आ गया आपका, v आपका आ गया v is equal to v naught इधर चला जाएगा आपका तो पॉजिटिव हो जाएगा v नॉट प्लस, पर ये माइनस का ही है बेटा, हाँ, तो ये minus minus v naught upon x naught into x, ये आपका v आ गया, v का फंक्शन आ गया। ठीक है, अब v को क्या करेंगे हम, v को क्या कर सकते हैं, v को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो a मिल जाएगा, a और x में रिलेशनशिप आ जाएगा हमारा, है ना। तो हम क्या करेंगे इसको, देखो v is equal to v naught minus v naught by x naught into x. तो ये d v by d t मैं इसको डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ t के रेस्पेक्ट में। पहले देखो इंटीग्रेट क्यों किया था हमने, कहो सर वापस आप इंटीग्रेट तो हमने किया था बेटा, लेकिन ये x के रेस्पेक्ट में था, हमें a क्या चाहिए होता है, a d v by d t होता है, तो हमें t के रेस्पेक्ट में हमें इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। ठीक है, तो ये आपका आ गया वी नॉट का कांस्टेंट है तो zero minus v naught upon x naught, और x का आ गया आपका d x by d t, क्योंकि t के रेस्पेक्ट में, अगर x के रेस्पेक्ट में होता तो वन हो जाता, लेकिन t के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो ये क्या आ गया आपका, आपका v हो गया ये, यानी आपका ये हो गया minus v naught by x naught into v, और v क्या है, v की वैल्यू वहाँ से रख देंगे हम इसमें। तो ये कि हमारे पास में क्या आया, ये a है बेटा, तो a क्या आ गया, थोड़ा सा कैलकुलेशन लंबी हो गई पर कोई नहीं, चलो आपको कंफ्यूजन ना हो इसके लिए हम पेन चेंज कर लेते हैं अभी। ओके, तो मैं इसको यहाँ पे सोल्व करता हूँ, इसको मैं ओके इसको मिटा देते हैं, चलो इरेज कर देते हैं इसको।
तो बेटा ये आपका a is equal to minus v naught upon x naught into v, और v क्या है, ये वाला है ना, into v naught minus v naught upon x naught into x. तो ये आ गया आपका minus v naught square by x naught, minus minus plus हो जाएगा, plus v naught upon x naught, एक ये एक ये, तो इसका स्क्वायर, ये भी स्क्वायर इंटू एक्स। ये आपका ए, ए और एक्स में रिलेशनशिप आ गया बेटा। तो यानी कि ए और एक्स में रिलेशनशिप आ गया ए। अब देखो अगर ए आपका जो है, ए को अगर हम जीरो कर देते हैं तो एक्स की वैल्यू क्या आती है, या एक्स को जीरो कर देते हैं तो ए की वैल्यू क्या आती है। तो हम मान लेते हैं पहले एक्स को जीरो कर देते हैं इसमें ना, तो ए की वैल्यू क्या आएगी, ये वाली टर्म तो गायब हो जाएगी, कौन सी वाली, ये वाली टर्म जीरो हो जाएगी, बच कौन सी जाएगी, ये वाली टर्म बच जाएगी। यानी at x is equal to zero a is equal to minus v naught upon x naught square. तो देखो बेटा किस में आ रहा है माइनस आपका ये वाला फंक्शन, ये तो कांस्टेंट है, तो बिल्कुल ये तो गलत हो गया। क्या है ये, ये आपका ओके, ये आपका रॉन्ग हो गया है ना। यहाँ पर आपका ए पॉजिटिव है, जबकि यहाँ पे तो हमें देखने से क्या लग रहा है कि बी आपका नेगेटिव आ रहा है ना, तो ये भी गलत हो गया बेटा, बी ऑप्शन भी गलत हो गया। सी ऑप्शन आपका ए नेगेटिव है एक्स जीरो पर, बिल्कुल हाँ ये एक्स जीरो है, यहाँ पर जीरो है ना, तो ये ए नेगेटिव हो गया आपका, तो ये पॉसिबिलिटी बनती है एक। यहाँ पर, यहाँ पर भी आपका एक्स जीरो पर ये जीरो और ये नेगेटिव हो गया ए, बिल्कुल ये भी पॉजिटिव, ये नेगेटिव है ना बेटा नीचे की तरफ, और ये आप यहाँ पर भी नेगेटिव है, ये ऊपर की तरफ पॉजिटिव है ए, राइट। तो यानी कि हमें ये तो समझ में आ गया कि सी और डी में से आंसर है कोई, लेकिन अब सी है या डी है ये कैसे देखेंगे, इसके लिए क्या करेंगे हम, हम ये देखते हैं कि भाई इसके बाद में ए जीरो कहीं पर हो रहा है क्या, यहाँ पे देखो इसमें जीरो हो रहा है, अगर हम ए को जीरो रख दें तो हमारी क्या वैल्यू आती है, देखो इसमें ए की ए की वैल्यू जीरो रखो, यानी इसके कुल क्या रख दो, जीरो रख दो बेटा, तो आपका क्या आएगा, ये देखो वी नोट स्क्वायर इधर आ जाएगा आपका v naught square upon x, और प्लस इधर का क्या रहेगा, ये होगा, तो ये तो कट, कट हो जाएगा, तो ये बचेगा क्या आपका, ये बचेगा आपका x naught x upon x naught is equal to one, यानी x is equal to x naught. क्या कंडीशन बनी है आपकी, ये कह रहा है कि आपका x is equal to x naught है कहाँ पर, जहाँ पर a is equal to zero है, तो ये पॉसिबल है क्या कहीं पर, हाँ इसमें कह रहा है बेटा, इसमें यानी कि x की कुछ वैल्यू के लिए, इसमें तो क्या होगा a आपका नेगेटिव बढ़ता ही जा रहा है, लेकिन ऐसा तो नहीं है, a तो जीरो भी हो रहा है कहीं पर किसी वैल्यू पर जाके एक्स नोट पर, और यहाँ पे देखो ये एक्स नोट की वैल्यू दे रखी है, तो इसके रेस्पेक्ट में ये बन रही है, इसको अगर दोनों कंपेयर कर दो ये एक्स नोट आ जाएगा, यानी कि ये जीरो है। आंसर क्या हो गया, सी आंसर हो गया बेटा।
हाँ क्वेश्चन लंबा है, बिल्कुल लंबा है बेटा, एम्स का क्वेश्चन है, है ना, JEE में पूछा हुआ क्वेश्चन भी है इस तरह के, इस कॉन्सेप्ट पे थोड़ा मुश्किल है, मैं मानता हूँ। इसमें इंटीग्रेशन भी हो गया, डिफ्रेंशिएशन भी हो गया, आपका ए और टी का रिलेशनशिप भी देख लिया हमने, और ए और एक्स का रिलेशन भी देख लिया। बिल्कुल थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, लेकिन अगर आपने ये अटैम्प्ट कर लिया आपको, तो अभी आपको कई सारे तीन चार इसमें कॉन्सेप्ट आ गए, वो कम से कम क्लियर हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये देखो, A tennis ball is released from a height h and after freely falling on a wooden floor, it rebounds and reaches height h by 2. The velocity versus height of the ball during its motion may be represented graphically by graph दे दिया बेटा, v और h में graph दे दिया, ठीक है। तो क्या कह रहा है ये, इनिशियली आपका बॉल को ड्रॉप किया, कितनी हाइट से, ये h हाइट से ड्रॉप किया, ये मान लो ग्राउंड लो, लोकेशन है आपकी, ये हाइट h है, ठीक है। h हाइट से क्या किया इसने, ड्रॉप किया, तो बॉल ऐसे आई ये, उसके बाद में बॉल ने रिबाउंड, रिबाउंड किया, बॉल ने यहाँ से रिबाउंड किया, यहाँ पे गई, और ये यहाँ पे वेलोसिटी इसकी जीरो होगी। कितनी हाइट तक गई, एच बाई टू बता रहा है ये, राइट। ये केस है आपका। तो रिलेशनशिप किसमें पूछा है आपका, रिलेशनशिप पूछा है वी और एच में, वी और एच में। तो बेटा फ्री फॉल के केस में रिलेशनशिप वी और एच में क्या होता है आपका, v square is proportional to h, कुछ इस तरह का रिलेशनशिप होता है ना। यानी कैसा पाथ कैसा बनेगा दोनों के बीच में, पैराबोलिक बनेगा। कैसा बनेगा, पैराबोलिक, मतलब कर्व जो बनेगा वो कैसा बनेगा, पैराबोलिक बनेगा। तो ये स्ट्रेट लाइन कर्व, ये तो कैंसिल हो गया। ये पैराबोलिक है, हाँ बिल्कुल सर पैराबोलिक लग रहा है, ये भी पैराबोलिक लग रहा है सर। वो आपका पैराबोलिक टाइप में तो है, लेकिन आपका ओके जीरो हो गई, उसमें वापस एच पर यू जीरो दिखा दी, लेकिन यू जीरो तो नहीं हो रही है। इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी इसमें आपके इनिशियल, जब एच क्या था, अगर मान लो इस पॉइंट को हम आ, बेस मानते हैं तो आपका एच है ये, तो यानी कि इसकी हाइट कितनी इनिशियली आपकी एच हाइट है, और यहाँ पर एक्स कितना, मतलब वेलोसिटी कितनी है आपकी, वी इक्वल टू जीरो है इनिशियल। तो इनिशियल वेलोसिटी आपकी जीरो, देखो बेटा कहाँ कहाँ पे आ रही है, किस पर, एच हाइट पर, ये एच हाइट पर जीरो आ रही है, बिल्कुल ठीक बात है। ये वेलोसिटी है ना इस डायरेक्शन में, ये पॉजिटिव और ये आपकी नेगेटिव, राइट। तो यहाँ पर आ रही है इस केस में, बिल्कुल सही है। जब आपकी वेलोसिटी जीरो हो रही है, जीरो भी हो रही है सर, कब, जब एच नहीं, वेलोसिटी नेगेटिव हो रही है बेटा, जीरो नहीं हो रही, नेगेटिव हो रही है ना, जब एच आपका जीरो हो जाता है, बिल्कुल सही बात है, नेगेटिव हो रही है, नीचे के डायरेक्शन में जाएंगे तो नेगेटिव हो जाएगी। तो ये कर्व पॉसिबल बनता है। ये कर्व आपका देखो एच हाइट से चल रही है, तो इसमें क्या हुआ, आपका वेलोसिटी कितनी जीरो है, ये भी पॉसिबल लग रहा है आपका केस। ये वाला एच हाइट से और यू वी जीरो, नहीं वी जीरो हो जाएगी वापस, नहीं वी जीरो तो नहीं हो रही बेटा, नेगेटिव होगी है ना, तो ये भी कैंसिल हो गया आपका। तो यानी आंसर आपका या तो सी में से है या बी में से है, ठीक है। अब हमें क्या देखना है, कर्व कैसा बनेगा, है ना, दोनों पैराबोलिक पाथ हैं, कर्व ऐसे बनेगा या फिर ऐसे बनेगा, इसको भी एनालाइज कर सकते हो बेटा। देखो तो यहाँ से देखो, अगर मान लो हम इसको देखते हैं तो इनिशियली क्या करेगी बॉडी, ज़्यादा डिस्टेंस कवर करेगी, है ना, डिस्टेंस जैसे जैसे कवर करेगी तो ज़्यादा करेगी कम करेगी, बिल्कुल सर कम करेगी, है ना, यू धीरे धीरे बढ़ना शुरू होगा, राइट। इनिशियल जीरो होगा तो डिस्टेंस भी कम कवर करेगी। देखो इनिश फाइनल में क्या करेगी, इतनी सारी डिस्टेंस कवर कर लेगी, उससे कम में, उससे ऊपर पहले वाले टाइम इंटरवल में इतनी कम करेगी, फिर कम करेगी, है ना, कम कर, करती जाती है, मतलब इनिशियली कम करेगी यहाँ से और फाइनल जाते जाते आपकी ज़्यादा कवर करती है डिस्टेंस। तो यानी कि आपका और वी, वी भी क्या बढ़ता है, तेज़ी से बढ़ता है ना, इनिशियली धीरे बढ़ता है फिर उसके बाद में तेज़ी से बढ़ता है। देखो तो एच कम हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे बेटा एच आपका क्या हो रहा है, तेज़ी से कम हो रहा है, है ना, तेज़ी से कम हो रहा है ना एच यहाँ से, तो यानी कि ये तो थोड़ा मुश्किल लग रहा है केस। यहाँ पे एच क्या हो रहा है, आप एच स्लोली कम हो रहा है, बिल्कुल स्लोली कम हो रहा है ना, धीरे धीरे कवर कर रहा है, और फिर उसके बाद में तेज़ी से कम हो रहा है ऐसे। ये देखो यहाँ से इतने से टाइम इंटरवल, इतने से यू के डिफरेंस में आपका एच क्या हो गया, आपका इतना इतना कम हो गया। तो यानी कि ये वाला केस बन रहा है हमारा, है ना, पैराबोलिक पाथ पे। तो ये वाला आंसर आपका सी सही है। इसमें भी वही एच बाई टू रिबाउंड में तो आपका पॉजिटिव होगी वेलोसिटी, एच बाई टू पे पहुंचने के बाद में क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। देखो एच बाई टू पर पहुंच गई तो आपकी वेलोसिटी जीरो हो गई, रिबाउंड की तो वेलोसिटी से कुछ से वो उसमें आ गई, जब एच जीरो है यहाँ पे एच जीरो है तो रिबाउंड की बिल्कुल एच बाई जीरो, तो आंसर आपका सी हो गया बेटा, बिल्कुल ठीक है। चलो देखो नेक्स्ट आपका कॉन्सेप्ट नहीं, the area of the acceleration displacement curve of a body gives, A F M C two thousand six का क्वेश्चन है। क्या कह रहा है ये, एक्सेलरेशन एंड डिस्प्लेसमेंट, ए और एक्स, ए और एक्स का जो कर्व है वो आपका उसका एरिया क्या देता है ना, एरिया क्या देता है बेटा। तो बेटा हमने देखा था कि अगर आपका वी टी कर्व है ना, अब मान लो कोई भी कर्व ऐसे वी टी कर्व है, ये ये वी है और ये आपका टी है, तो इसका जो एरिया है, एरिया वो क्या देता है हमें, एरिया आपका डिस्प्लेसमेंट देता है।
है ना, क्या देता है, डिस्प्लेसमेंट देता है। अगर ए टी कर्व होता तो उसका मतलब चेंज इन डिस्प्लेसमेंट, मतलब चेंज इन पोजीशन, है ना, यानी डिस्प्लेसमेंट एक ही बात है। अगर ए टी कर्व होता तो आपका क्या देता है, चेंज इन वेलोसिटी देता है, राइट। यानी कि इन और ये क्या, इसका मतलब क्या है, ये वी और टी का मल्टीप्लिकेशन है, है ना। देखा था ना इंटीग्रेशन वाला मेथड हमने देखा था कि हाँ ये, ये हाइट इंटू ये विड्थ इसकी, दोनों का मल्टीप्लिकेशन, ऐसे सबको जोड़ देंगे, यानी कि इनका तो ये आएगा आपका v into T, area total इसका आएगा। इंटीग्रेट कर सकते हैं इसको सीधा निकालने के लिए, नहीं, या फिर जो भी जिस भी तरीके से हम इसको एरिया को टोटल कर सकते हैं। तो यानी कि ये क्या आ गया बेटा, ए और एक्स का एरिया क्या देगा हमें, इन दोनों का ए और एक्स। देखो ए और एक्स का मल्टीप्लिकेशन क्या कहाँ पे होता है, अगर आपका आ, केस कौन सा हो, ए और एक्स का मल्टीप्लिकेशन क्या देता है हमें, देखो बेटा वी स्क्वायर के उसमें आता है ना, V square is equal to U square plus two A X, तो यानी कि वी स्क्वायर के टर्म्स में आता है इसका। ए एक्स अगर निकालेंगे, टू ए ए एक्स निकालेंगे तो आपका क्या आ गया, V square minus U square upon two. अगर हम इनको क्या करें, क्या रखा, इम्पल्स नहीं, इम्पल्स तो आपका क्या होता है, क्या होता है आपका impulse, M into del V, change in V होता है, एम इंटू डेल वी होता है, तो इम्पल्स तो नहीं है बेटा, ये तो वी स्क्वायर के टर्म्स में आ रहा है, मतलब डेल वी स्क्वायर ना। Change in momentum per unit mass नहीं, वो भी नहीं है। Change in kinetic energy per unit mass, बिल्कुल ये हो सकता है। आपके हाफ एम वी स्क्वायर क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी होती है, और दोनों में चेंज है तो आपका पर यूनिट मास है, मास अगर यूनिट ले लेंगे तो आपका V square minus V square by two minus U square by two, change in kinetic energy आ गया बेटा, बिल्कुल ठीक बात है। Area under the velocity time curve और a given interval of time represents, क्या कह रहा है, वेलोसिटी टाइम कर्व है ना, वी टी कर्व का एरिया जो है और a given interval of time represents, क्या देता है बेटा वी टी कर्व का, ये तो अभी हमने डिस्कस किया था। वी टी कर्व आपका क्या देता है, आपका सिंपल डिस्प्लेसमेंट देता है ना। A boy being वो, वो to walk eastward along a street in front of his house and the graph of his displacement from the home is shown in the following figure. His average speed for the whole time interval is equal to. क्या पूछा है उसने बेटा, एवरेज स्पीड पूछी है ना, क्या पूछा है, एवरेज स्पीड, और क्या दिया हुआ हमें, displacement time graph, displacement time graph, right. तो डिस्प्लेसमेंट टाइम graph का अगर हम ये देखने लग रहा है कि एरिया का क्वेश्चन है ना, एरिया अंडर द कर्व है, लेकिन एरिया अंडर द कर्व तो क्या होता है आपका, अगर वीटी होता तो हमें डिस्प्लेसमेंट देता, और अगर इसने क्या पूछा है, इसने एवरेज स्पीड पूछी है तो एटी कर्व होना चाहिए था, उसका अगर हम एरिया निकालेंगे तो क्या होगा, आपका डिस्प्लेसमेंट मिलेगा। अगर आपको वीटी कर्व जो है इसका जो अगर हम स्लोप, अगर एक्स टी कर्व हमारा यानी एक्स और टी कर्व है ना, तो अगर इसका स्लोप निकालेंगे तो हमारे पास में वो आएगा, लेकिन बेटा स्लोप तो आएगा ना, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी मिलती है हमें स्लोप से तो, राइट। तो एवरेज स्पीड पूछी है, एवरेज स्पीड क्या होती है आपकी, एवरेज स्पीड आपकी एवरेज स्पीड क्या होगी, displacement distance covered, distance covered by ये एवरेज है ना, हाँ, बाई डेल टी, ठीक है। हाँ, तो डिस्टेंस कवर्ड कैसे आएगी बेटा, देखो यहाँ से time t equal to zero से आपका डिस्प्लेसमेंट कितना था, डिस्प्लेसमेंट आपका कितना है जीरो से, ये फोर्टी है, ये देखो फोर्टी है ना, फोर्टी है ना, ओके। तो हमारा डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा, डिस्टेंस कवर्ड आ जाएगा फोर्टी प्लस, उसके बाद में यहाँ से यहाँ तक फाइव से टेन तक जीरो, कुछ भी डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट में कोई चेंज आ रहा है ना, तो डिस्प्लेसमेंट आपका जीरो, डिस्टेंस कवर्ड जीरो हो गई। यहाँ से फिर यहाँ तक किसने कितना किया इसने, ये देखो फोर्टी था डिस्प्लेसमेंट और यहाँ से मैंने एक्स फोर्टी था और वापस जीरो हो गया, तो इसने कितना कवर किया उसने, फोर्टी ही कवर किया। फिर यहाँ से आपका किया कितना आया बेटा, ये जीरो है, ये जीरो है और ये आपका ट्वेंटी है, राइट। तो ये ट्वेंटी आ गया। तो यहाँ से यहाँ तक कितना आया आपका ट्वेंटी, और ये भी ट्वेंटी तक कितना आया, ये टू प्लस ट्वेंटी, ये यानी कितना आ गया ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी, ये तो आपका हो गया डिस्टेंस। टाइम कितना लिया उसने, जीरो से ट्वेंटी, तो ये आपका वन ट्वेंटी बाई ट्वेंटी यानी सिक्स। किसमें दिया है, मिनट में दिया है ना, मीटर में, मीटर पर मिनट, पर मिनट, राइट। तो answer is six metre per minute, B. Okay, एक ये लास्ट क्वेश्चन बेटा, the body starts from rest at time t equal to zero, the acceleration time graph is shown in the figure, the maximum velocity attained by the body will be. क्या होगा, क्या दिया हमें, ए टी कर्व दिया हुआ हमारा, ए और टी कर्व, राइट। तो इसका मतलब क्या हो गया, देखो ए आपके यहाँ पे क्या है आपका, ए जीरो है, नहीं यहाँ पे ए की वैल्यू ये दी है at time t equal to zero पर, at time t equal to zero A क्या है आपका टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, right. At time t equal to इलेवन सेकेंड। यहाँ पे ए क्या है आपका, ए जीरो हो गया, यानी कि ए आपका टेन से जीरो कम होता जा रहा है ए, ठीक है। तो आपका लेकिन ए यहाँ तक काम कर रहा है ना, तो मैक्सिमम वेलोसिटी क्या होगी बेटा, जहाँ तक ए काम करेगा वहीं पर मैक्सिमम वेलोसिटी होगी आपकी, यानी t is equal to T is equal to eleven second. यहाँ पर क्या होगा, वी आपका मैक्स हो जाएगा, है ना। उसके बाद में क्या है, एक्सेलरेशन है नहीं तो वेलोसिटी क्या होगी, यूनिफॉर्म हो जाएगी अगर आगे मूवमेंट है तो बॉडी का, राइट। तो यानी कि हम क्या करेंगे, इसका जो हमें पता है ए टी, ए टी कर्व हमें क्या देता है, चेंज इन वेलोसिटी देता है, ए टी कर्व का एरिया है ना, चेंज इन वी देता है, कौन सा, area under, area under A T graph क्या देता है हमें, डेल वी देता है। यानी कि वी मैक्सिमम इनिशियली क्या, इनिशियल वेलोसिटी क्या बता रहा है, रेस्ट से बता रहा है at time t equal to zero, यानी कि वी मैक्स आपका minus zero equal to area of area, ये वाला एरिया इसके कर्व का है ना, इस ट्रायंगल का एरिया बेटा। तो ये कितना हो गया आपका हाफ इंटू बेस, बेस कितना है इलेवन इंटू हाइट, हाइट कितनी है आपकी टेन, मीटर पर सेकंड स्क्वायर में है, बिल्कुल ये भी सेकंड में है, बिल्कुल यूनिट भी सही है। तो आपका वन फाइव इलेवन फाइव या fifty five metre per second, B answer बेटा। सिंपल है ना, कोई मुश्किल इसमें? हाँ क्वेश्चन अच्छा था, क्वेश्चन कोई डाउट नहीं इसमें कि क्वेश्चन अच्छा था बेटा आपका। ओके, तो ये हमने प्रैक्टिस कर ली बेटा, अच्छे क्वेश्चन इसमें अच्छे क्वेश्चन भी किए हमने, कुछ सिंपल क्वेश्चन भी किए हैं। तो एग्जाम में दोनों तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके, सिंपल भी पूछे जाते हैं और कुछ कॉन्सेप्चुअल पूछे जाते हैं ना, और कुछ थोड़े से ज़्यादा कैलकुलेशन वाले थोड़े टफ क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं बेटा। तो चलो नेक्स्ट टॉपिक में फिर हम मिलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक जो भी रहेगा नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए कीप प्रैक्टिसिंग। ओके बेटा, wish you all the best.